हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एजुकेशनल एजेंसीज में जो आपके एनसीईआरटी है, हम उसकी बात करेंगे कि इसको कब लाया गया था और एनसीईआरटी का जो फुल फॉर्म है वो क्या होता है और इसके मेन जो ऑब्जेक्टिव हैं एनसीईआरटी के वो क्या हैं। तो एनसीईआरटी को 1961 में लाया गया था, एनसीईआरटी को 1961 में लाया गया था और इसका जो फुल फॉर्म है वो क्या है, National Council of Education Research and Training. इसका जो ऑब्जेक्टिव है एनसीईआरटी का वो क्या है, देखिए इसके कार्य केवल स्कूल में, ये स्कूल शिक्षा से जुड़े होते हैं। एनसीईआरटी स्कूल के लिए एनसीएफ बनाती हैं, जो एनसीईआरटी है वो स्कूल के लिए एनसीएफ बनाती है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, और ये बुक भी प्रोवाइड कराती हैं, ये पुस्तकें उपलब्ध कराती हैं एनसीईआरटी। और स्कूल सर्टिफिकेट में ये एग्ज़ाम नहीं कराती, जो स्कूल सर्टिफिकेट एग्ज़ाम ये नहीं कराती है एनसीईआरटी। और ये फंड प्रोवाइड भी कराती हैं रिसर्च के लिए, एनसीईआरटी रिसर्च के लिए फंड प्रोवाइड कराती है। और conduct research in field of education, education के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में ये रिसर्च कंडक्ट कराती हैं एनसीईआरटी। और जो दो टाइप से एग्ज़ाम होते हैं देखिए यहाँ पे एनसीईआरटी के थ्रू, वो कौन-कौन से हैं। पहला आपका नवोदय विद्यालय, जो नवोदय का एग्ज़ाम होता है, और दूसरा आपका N T E S E, N T S E, ये दो आपके एग्ज़ाम कराती है एनसीईआरटी। स्कूल शिक्षा से जुड़ा हुआ है, एनसीएफ बनाती है, बुक प्रोवाइड कराती है और ये स्कूल सर्टिफिकेट एग्ज़ाम नहीं कराती और ये फंड प्रोवाइड कराती है रिसर्च के लिए। और क्या करती है, शिक्षा के क्षेत्र में रिसर्च कंडक्ट कराती है। ये एनसीईआरटी के ये सारे क्या हैं आपके ऑब्जेक्टिव हैं और ये 1961 में इसको लाया गया था और फुल फॉर्म इसकी है National Council of Education Research and Training.